नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका VIPLAV STOCKS में। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे HDFC Life Insurance Company Limited के बारे में। इसी Stock की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं, तो बने रहेगा मेरे इस वीडियो के साथ ताकि आप इस Stock के बारे में जान पाए, इस Stock का जो डेटा है, फंडामेंटल एनालिसिस है वो देख पाए। तो चलिए सबसे पहले इसका Valuation देखते हैं। तो Valuation में मार्केट कैपिटलाइजेशन एक लाख तेरह हज़ार तीन, ये माफ के, हाँ, एक लाख तेरह हज़ार चार सौ बहत्तर करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। दस का फेस वैल्यू है। ईपीएस यानी अर्निंग, अर्निंग पर शेयर छः दशमलव पैंतालीस का ईपीएस है। पी इक्यासी दशमलव छियासी का पी है। सेक्टर पी तिरानवे दशमलव चौहत्तर का है। बुक वैल्यू बहत्तर दशमलव अस्सी का बुक वैल्यू और Dividend यील्ड परसेंटेज जीरो दशमलव बत्तीस का Dividend यील्ड परसेंटेज है। तो ओवरऑल Valuation देखा जाए तो Valuation तो अच्छा ही नज़र आ रहा है। इसका चलेंगे इसके Shareholding pattern पे। तो Shareholding pattern पे जाने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमारा चैनल किसी भी Stock का रिकमेंडेशन नहीं देता, ओनली एजुकेशन पर्पस के लिए वीडियो बनाया जाता है, तो एजुकेशन पर्पस पे ही लीजिएगा। तो चलिए अब चलते हैं Shareholding pattern पे। तो Shareholding pattern में जून 2022 और मार्च 2022 का डेटा है। तो सबसे पहले प्रमोटर्स की होल्डिंग देखते हैं। तो प्रमोटर्स की जो होल्डिंग है मार्च 2022 में इक्यावन दशमलव तिरपन परसेंट शेयर प्रमोटर्स के पास थे, वही जून 2022 में इक्यावन दशमलव बावन परसेंट शेयर जो प्रमोटर्स के पास है। प्लस की बात करते हैं, प्लस शेयर होते जो प्रमोटर्स अपने शेयर गिरवी रखते हैं उसको प्लस शेयर कहा जाता है। प्लस मार्च 2022 में जीरो था, वही जून 2022 में भी जीरो है, यानी प्रमोटर्स ने अपना एक भी शेयर गिरवी नहीं रखा है। तो ये पॉजिटिव पॉइंट माना जाएगा। और जो इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर है फॉरेन इन्वेस्टर, इनकी जो होल्डिंग है मार्च 2022 में छब्बीस दशमलव पैंसठ परसेंट शेयर फॉरेन इन्वेस्टर के पास थे, वहीं जून 2022 में अट्ठाईस परसेंट शेयर जो फॉरेन इन्वेस्टर के पास है। अब फॉरेन इन्वेस्टर ने अपनी होल्डिंग इंक्रीज़ किया, अपना आप देख सकते हैं इन्वेस्टमेंट बढ़ाया है। म्यूचुअल फंड कंपनीज की बात करें तो ये भी इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर माने जाते हैं। तो इनकी जो होल्डिंग है मार्च 2022 में पाँच दशमलव पैंसठ परसेंट शेयर म्यूचुअल फंड कंपनीज के पास थे, वहीं जून 2022 में चार दशमलव बयासी परसेंट शेयर जो म्यूचुअल फंड कंपनीज के पास है। यहाँ पे म्यूचुअल फंड कंपनीज ने अपने होल्डिंग तो थोड़ा सा वो, आ, डिक्रीज़ किया, अपने ने अपना इन्वेस्टमेंट थोड़ा सा वापस लिया। और अदर्स की बात करते हैं तो अदर्स मार्च 2022 में चौदह दशमलव पैंतीस परसेंट शेयर अदर्स के पास थे, वही जून 2022 में तेरह दशमलव नब्बे परसेंट शेयर जो अदर्स के पास है। तब majority of share holder promoters होते हैं, प्रमोटर्स का सबसे ज़्यादा शेयर्स है और प्लस शेयर जीरो जीरो, तो ये पॉजिटिव पॉइंट है। जो इंपॉर्टेंट इन्वेस्टर है, फॉरेन इन्वेस्टर है, म्यूचुअल फंड कंपनीज, इन्होंने भी अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट किया इस Stock में, तो ये भी पॉजिटिव पॉइंट बनता है। तो ओवरऑल Shareholding pattern को भी अच्छा ही मानेंगे, Valuation भी अच्छा था। इसका इसका लास्ट थ्री क्वार्टर का रिजल्ट देखते हैं।
तो लास्ट थ्री क्वार्टर के रिजल्ट में जून 2022, मार्च 2022 और दिसंबर 2021 का डेटा है। तो सबसे पहले सेल्स देखते हैं। तो सेल्स मार्च दिसंबर 2021 में चौदह हज़ार दो सौ पिचासी करोड़ का सेल्स था, वही मार्च 2022 में पंद्रह हज़ार आठ सौ चौंतीस करोड़ का सेल्स था। तो दिसंबर से मार्च में सेल्स इंक्रीज हुआ था, नहीं बढ़ा था। और जून 2022 में पाँच हज़ार आठ सौ पिचासी करोड़ का सेल्स था, तो ये भी इंक्रीज हुआ है। यानी क्वार्टर बाई क्वार्टर यहाँ पे सेल्स इंक्रीज हो रहे हैं, तो बहुत अच्छी बात है कि quarter by quarter sales increase हो रहे हैं। नेट प्रॉफिट देखते हैं सबसे नीचे सबसे बॉटम में, तो नेट प्रॉफिट दिसंबर 2021 में दो सौ तिहत्तर करोड़ का नेट प्रॉफिट था, वही मार्च 2022 में तीन सौ सत्तावन करोड़ का नेट प्रॉफिट था। तो दिसंबर से मार्च में नेट प्रॉफिट इंक्रीज हुआ था, नहीं बढ़ा था। और जून 2022 का जो नेट प्रॉफिट है तीन सौ पैंसठ करोड़ का नेट प्रॉफिट है, तो ये भी इंक्रीज हुआ है। यानी quarter by quarter net profit भी इंक्रीज हो रहे और सेल्स भी इंक्रीज हो रहा है कंपनी का, तो बहुत अच्छी बात है। आप देख सकते हो कंपनी धीरे धीरे और अच्छे से ग्रोथ कर पाएगी। इसका चलिए चलते हैं इसके Balance Sheet के ऊपर। तो Balance Sheet में मार्च 2022 और मार्च 2021 का डेटा है। तो सबसे पहले टोटल शेयर कैपिटल की बात करें तो मार्च 2021 में दो हज़ार बीस दशमलव चौरानवे करोड़ का टोटल शेयर कैपिटल था, वहीं मार्च 2022 में दो हज़ार एक सौ बारह दशमलव बासठ करोड़ का टोटल शेयर कैपिटल है। नेटवर्थ की बात करते हैं तो नेटवर्थ मार्च 2021 में ग्यारह हज़ार एक सौ बानवे दशमलव बहत्तर करोड़ का नेटवर्थ था, वही मार्च 2022 में पंद्रह हज़ार चार सौ पिचासी दशमलव इक्यानवे करोड़ का नेटवर्थ है। टोटल डेट देखते हैं कंपनी, कंपनी के ऊपर कर्जा कितना है, तो मार्च 2021 में 600 करोड़ का टोटल डेट था नहीं कर्जा था, वही मार्च 2022 में 600 करोड़ का ही टोटल डेट नहीं कर्जा था। अब देखो कंपनी का जो कर्जा है वो स्टेबल है, कंपनी उसको रिड्यूस भी नहीं कर रही है और बढ़ा भी नहीं रही है। तो आपको तो एक चीज़ और दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे आप देख सकते हो जो डेट है छः सौ, छः सौ करोड़ का, उससे ज़्यादा कंपनी का रिजर्व भी है। आप देख सकते हो यहाँ पे जो रिजर्व, रिजर्व है कंपनी का तो तेरह हज़ार तीन सौ उनहत्तर दशमलव सत्तानवे करोड़ का है। तो ये अच्छी बात है कि कर्जा बहुत ही कम है कंपनी को, रिजर्व के हिसाब से कभी कंपनी क्लियर कर सकती है, तो ये बहुत अच्छी बात है। इसका इसके Chart पे चलते हैं तो Chart में आप देख सकते हैं यहाँ पे जो डेटा है आज का, आप देख सकते हो आज उनतीस सितंबर में आज का क्लोजिंग प्राइस है। तो आज ये स्टॉक अभी मार्केट क्लोज होगा था पाँच सौ छब्बीस रुपये पे क्लोज हुआ है, ग्यारह रुपये पचपन पैसे ऊपर जाकर बंदा दो दशमलव पच्चीस परसेंट आज इस स्टॉक ने जंप लगाया, two point two five percent आज ये स्टॉक ऊपर जाके क्लोज हुआ है। पिछले पाँच दिन के परफॉर्मेंस देखते हैं तो यहाँ पे डेटा आपको तो, तो थो, आने में थोड़ा सा लेट हो रहा है, थोड़ा सा मैं इसको यहाँ पे डेटा आने में थोड़ा सा लेट हो रहा है, माफ़ी चाहूँगा। तो यहाँ पे पिछले पाँच दिन का जो परफॉर्मेंस है वो आप देखते हो नेगेटिव में minus three point zero two percent का माइनस में रिटर्न है, नेगेटिव रिटर्न है, तीन दशमलव जीरो दो परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दिया पिछले पाँच दिन में।
और सोलह रुपये चालीस पैसे पिछले पाँच दिन में स्टॉक नीचे गया है। पिछले एक महीने की बात करें, ये भी ये भी नेगेटिव रिटर्न है, eight point double five percent का नेगेटिव रिटर्न देने, आठ दशमलव पचपन परसेंट का नेगेटिव रिटर्न है। और उनचास रुपये बीस पैसे पिछले एक महीने में स्टॉक नीचे गया है। पिछले छः महीने की बात करें तो ये भी नेगेटिव रिटर्न ही दिख रहा है, three point zero one percent का नेगेटिव रिटर्न है, तीन दशमलव जीरो एक परसेंट का नेगेटिव रिटर्न है। और सोलह रुपये तीस पैसे पिछले छः महीने में स्टॉक नीचे गया है। ईयर टू डेट देखते हो तो ईयर टू डेट का भी नेगेटिव रिटर्न ही दिख रहा है, नाइनटीन पॉइंट फोर्टीन परसेंट का नेगेटिव रिटर्न दिख रहा है, यानी उन्नीस दशमलव चौदह परसेंट का नेगेटिव रिटर्न है। और एक सौ चौबीस रुपये पचास पैसे आप देख सकते हैं स्टॉक ईयर टू डेट में नीचे गया है। पिछले एक साल का डेटा देखते हैं तो ये भी नेगेटिव रिटर्न दिख रहा है, twenty seven point nineteen percent का नेगेटिव रिटर्न दिख रहा है, यानी सत्ताईस दशमलव उन्नीस परसेंट का नेगेटिव रिटर्न है। और एक सौ छियानवे रुपये चालीस पैसे आप देख सकते हो नीचे गया पिछले एक साल में स्टॉक। पिछले पाँच साल की बात करें तो ये पॉजिटिव रिटर्न दिख रहा है। पिछले पाँच साल का जो रिटर्न है fifty two point six four percent का पॉजिटिव रिटर्न है। तो पाँच साल के टाइम पीरियड के हिसाब से थोड़ा रिटर्न कम है और ज़्यादा होना चाहिए तो। और एक सौ इक्यासी रुपये चालीस पैसे पिछले पाँच साल में स्टॉक ऊपर गया है। मैक्सिमम Chart देखते नहीं, लॉन्ग टर्म देखते हैं तो लॉन्ग टर्म आपको तो पिछले पाँच साल का Chart है, इसका लॉन्ग टर्म Chart था। आप देख सकते हो यहाँ पे दो हज़ार सत्रह में स्टॉक लिस्ट दो हज़ार बाईस चल रहा है, नवंबर दो हज़ार सत्रह में लिस्ट हुआ था और सितंबर दो हज़ार बाईस चल रहा था, तो लगभग पाँच साल है। तो यहाँ पे Chart पैटर्न भी आप देख सकते हो, स्टॉक का जो Chart पैटर्न है वो काफ़ी वॉलेटाइल है। यहाँ पे लिस्ट उनका थोड़ा सा ऊपर गया था, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया था, फिर नीचे आया, फिर ऊपर जाके उसी लेवल पे काफ़ी दिनों के ट्रेड करने के बाद फिर से नीचे गया और अभी थोड़ा सा ऊपर जाके फिर नीचे आ रहा है। तो वॉलेटाइल काफ़ी ज़्यादा दिख रहा है, आप देख सकते हो Chart. वैसे कंपनी आपको तो अच्छी है, HDFC Life Insurance Company अच्छी मानी जाती है। इसके बाद इसके एन एस ई के ऑफिशियल वेबसाइट पे चलते हैं, बाकी जानकारी वहाँ पे देता हूँ। तो यहाँ का डेटा मैं थोड़ा रिफ्रेश कर देता हूँ ताकि लेटेस्ट डेटा आ जाए। देख सकते हो मैंने रिफ्रेश कर दिया है और उनतीस सितंबर चार बजे तक का डेटा है, आज का चार बजे तक का डेटा क्लोजिंग प्राइस बता ही चुका हूँ पाँच सौ छब्बीस रुपये का है। प्रीवियस क्लोज था पाँच सौ चौदह रुपये पैंतालीस पैसे का था, आज ओपन जो था पाँच सौ अट्ठारह रुपये पे हुआ था। और आज का हाई जो लगा पाँच सौ उनतीस रुपये पचहत्तर पैसे का, लो जो लगा पाँच सौ सत्रह रुपये का लगा और क्लोज एडजस्ट प्राइस पाँच सौ अट्ठाईस रुपये का। फिफ्टी रुपये हाई, फिफ्टी रुपये लो देखते हैं तो फिफ्टी रुपये हाई आपको ग्रीन कलर में दिख रहा है, जो कि सात सौ इकतालीस रुपये सत्तर पैसे का, जो कि छः अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को फिफ्टी रुपये हाई लगा था। फिफ्टी रुपये लो की बात करें चार सौ सत्तानवे रुपये पाँच पैसे का, जो कि आठ मार्च दो हज़ार बाईस को लगा था। सिक्योरिटी बाय डिलीवरी पोजीशन देखते नहीं, डिलीवरी डेटा देखते तो डिलीवरी डेटा में आप देखो उनतीस सितंबर यानी आज का चार बजे तक का डेटा था, चार बजे तक टोटल क्वांटिटी जो ट्रेड हुआ है वो fifty four lakh twenty eight thousand five hundred forty two quantity की टोटल ट्रेडिंग हुई है, यानी चौवन लाख अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ बयालीस क्वांटिटी की टोटल ट्रेडिंग हुई है। और इसमें जो डिलीवरी क्वांटिटी है thirty nine lakh twenty eight thousand eight hundred nine quantity की टोटल डिलीवरी हुई है, यानी उनतालीस लाख अट्ठाईस हज़ार आठ सौ नौ क्वांटिटी की टोटल डिलीवरी हुई है। और percentage of delivery quantity fifty two point three seven यानी बहत्तर दशमलव सैंतीस परसेंट की डिलीवरी, ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा की डिलीवरी अच्छी मानी जाती है तो उससे ज़्यादा डिलीवरी तो काफ़ी अच्छी बात है। इसके बाद बात करते हैं इसने जो Dividend दिया है वो कब दिया, कितना दिया, ये भी मैं आप लोग बता देता हूँ।
तो देख सकते हो इसने जो Dividend दिया है वो इकतीस मई दो हज़ार बाईस को दिया था, जो कि एक रुपये सत्तर पैसे पर शेयर का Dividend था। तीस जून दो हज़ार इक्कीस को दो रुपये दो पैसे पर शेयर Dividend दिया था। चौदह मार्च दो हज़ार उन्नीस को एक रुपये तिरसठ पैसे पर शेयर Dividend दिया था। तो ये तो इसने जो लास्ट तीन Dividend दिया तो कब दिया कितना दिया तो बता चुका हूँ। और इसी Stock के जितनी भी जानकारी मेरे पास थी मैंने आप लोगों को दे दिया। लास्ट में डिसीजन आपको लेना है कि आपको Stock में इन्वेस्टमेंट करना है, Stock को इग्नोर करना है। लास्ट में आप लोग से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोगों ने देखा हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। ऐसे stock market से रिलेटेड हम वीडियो लाते रहते हैं, प्लीज सब्सक्राइब बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। और अगर आपकी कोई क्वारी तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकता हूँ, आपका जरूर प्लान यूज करूंगा। आपका कोई सजेशन हमारे चैनल को लेकर कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। एंड I hope request करता आपने सब्सक्राइब कर देगा। इसलिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। मिलता है अगले वीडियो में। जय हिंद।